हर हर महादेव। तो दोस्तों आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ भूत बांग्ला से और मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ का जो रास्ता भी है कैसा है। थोड़ा सा मेरा आज बोले ना तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए थोड़ा सा आवाज़ थोड़ा सा आप लोगों को अजीब लगेगा, तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को दिखाने का प्रयास प्रयत्न कर रहा हूँ। तो इधर देख सकते हैं अभी अगर कवरिया पथ के रास्ता देखेंगे तो पूरा जो है ना जर्जर हो गया है। स्थिति देख सकते हैं किस प्रकार से है, ज़रा सा भी जो है ना एकदम इतना जर्जर हो गया है कि पूछिए मत, मतलब अच्छी तरीके से रास्ता नहीं है। इधर पूरा जो है गड्ढा वगैरह हो गया है। और अभी आपको बहुत सारा यहाँ पे परिवर्तन भी इस पथ पे देखने को मिलेगा। और पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष की तुलना में आपको इधर बहुत कम दुकानें देखने को मिलेगा। रीज़न क्या है वो मैं सारी चीज़ें आपको आगे बताते जाऊंगा, साथ में दिखाता ही जाऊंगा। इधर साइड में अब अगर आप देखेंगे तो इधर हमारा जो बाएं साइड में गड्ढा वगैरह किया गया है, शायद ये नाला वगैरह बनने वाला है, इसलिए इधर बाएं साइड में गड्ढे वगैरह किया गया है। और पूरा ये देख सकते हैं पूरा इधर जो है बाएं साइड से नाला वगैरह तैयार किया जा रहा है। और इधर में कुछ आपको दुकानें वो मिल मिलेगा सावन में, लेकिन आगे अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो शायद आपको वहाँ पे आप खुद अनुमान लगा सकते हैं कि इधर दुकान नहीं लगने वाला है, क्यों नहीं लगने वाला, वो सारी चीज़ आपको आगे देखने को मिलेगा। इसलिए वीडियो का अंत तक देखिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर न्यू आए हैं, क्योंकि बाबा बैद्यनाथ धाम से रिलेटेड मैं रेगुलर अपडेट आप लोगों को देता रहता हूँ। 2020 से मैं इस, इस रास्ते से वीडियो बना रहा हूँ, तो हमेशा मैं इन्हीं से बनाता हूँ और साथ ही देखभाल का दिखाता हूँ। अभी के हालात जो है उतनी अच्छी नहीं है और उतनी ज़्यादा अभी कवरियाँ नहीं आ रहे हैं, कभी-कभी देखने को मिल जाते हैं। तो आज मैं जब आया हूँ तो यहाँ पे अभी अगर देखेंगे तो ज़्यादा कवरियाँ नहीं है और मौसम भी बहुत अच्छा है। इन्हीं बारिश वगैरह कुछ दिन पहले, दो तीन दिन पहले हुआ था, लेकिन अभी बारिश वगैरह का मौसम नहीं है, एकदम धूप वगैरह निकला हुआ है, आप देख सकते हैं खुद ही। और इधर देख सकते हैं पूरा जो है अभी उतना जैसे पतझड़ का मौसम आ रहा है, तो आप जान ही रहे पतझड़ वगैरह पत्ता वगैरह सारा गिरा पड़ा हुआ है, इस तरह पूरा साफ़ सुथरा का कोई ध्यान नहीं है पथ में, ऐसा ही अभी देखने को मिलेगा। और इसमें भी कवरिया आते हैं। अभी देख सकते हैं कि ये दोनों साइड जो है आपको काफ़ी दुकानें मिलती हैं, तो यहाँ तक तो आपको दुकानें देखने को मिलेगा ही और उतना भी ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा। जो घर वाले हैं हो सकता है कि वो ज़्यादा रेंट डिमांड करेंगे तो शायद हो सकता है कि बहुत सारे दुकान ना भी ले। खाली जगह रहता था तो उसमें कम डिमांड रहता था तो ले लेते थे, तो इस वजह से आपको हो सकता है कि इधर आपको कम दुकानें देखने को मिले। साथ ही यहाँ पे जैसे कि दाहिने साइड में यहाँ पे एक शिविर लगा हुआ करता था, वो खाली जगह है तो शिविर लगेगा। और बहुत जगह इस बार जो शिविर भी लगने के चांसेस बहुत कम होंगे। अब आपके मन में आता होगा कि हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं। बोलने का भी एक कारण है कि शिविर नहीं लगने का, क्योंकि जो जगह था, जिनका जगह था वो खाली रहता था तो वो जगह दे देते थे। अब वो क्या कर रहे हैं कि उस पर घर बना लिए हैं, तो जिसकी वजह से वो जगह खाली नहीं है। और शिविर के लिए आपको पता है थोड़ा सा बड़ा जगह चाहिए, तो इस वजह से मैं भी हो सकता है कि जहाँ जहाँ शिविर लग, लगते थे तो कभी आपको देखने को मिलेगा। देखिए क्या होता है, किस प्रकार से अरेंज करते हैं जो शिविर वगैरह बनाते हैं, तो उसको देखने के लिए देखिए इधर भी बहुत सारा शिविर लगता था, तो शायद आप देखे होंगे पिछले वर्ष की तुलना में इस बार शिविर कम लगा हुआ था। इधर भी शिविर लगता था, तो इधर घर बन रहा तो शिविर इधर तो चांसेस ही नहीं लगने का। अगर हुआ तो होटल वगैरह कुछ आपको प्राइवेट देखने को मिलेगा, और जो खाली जगह है वहाँ पे आपको शिविर देखने को मिलेगा। अगर धर्मशाला बनाते हैं तो धर्मशाला में भी हो सकता है कि शिविर लग सकता है, वहाँ पे आपको फ्री सेवाएं मिल सकता है। अब यही चीज़ होने वाला है कि आगे आने वाला समय में दो चार वर्ष के बाद जो आपको देखने को मिलेगा शिविर वगैरह जो भी फ्री सुविधाएं होगा वो आपको धर्मशाला में ही मिलने वाला है। अदरवाइज ऐसे जो पंडाल बना के बनाया करता था वो नहीं होगा। अगर जो शिविर वाले हैं चाहते कि हम हमेशा सेवा करें, तो मैं चाहूँगा कि आप लोग जितना जल्दी से जल्दी अपना एक अस्थायी अगर जगह ले लेते हैं तो शायद वो प्रत्येक वर्ष आप उसके लिए शिविर लगा सकते हैं। तो क्योंकि आने वाला समय में देवघर में जगह बचने वाला नहीं है, तो इस वजह से। तो अभी देख सकते हैं इधर भी कहीं जगह नहीं है, ये सब पूरा खाली हुआ करता था, इधर दुकान भी लगा हुआ करता था, लेकिन धीरे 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 जो है घर बन गया है, तो इधर तो पॉसिबल ही नहीं है कि आपको यहाँ पे शिविर वगैरह देखने को मिलेगा। आपको पता है कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक मंच लगता था जो कि अब नहीं लगता है, ठीक है। बहुत बड़ा खिजुरिया में एक मंच लगता था, वो अब नहीं लगता है। तो रीज़न है ये कि जगह का। तो अब यहाँ पे देख सकते बहुत बड़े बड़े स्टार सब आते थे, सिंगर आते थे, तो वजह था कि जगह खाली था इस वजह से। तो और भी आगे जो है वन विभाग वाले भी थोड़ा सा ऐसा किए हैं कि वो अपने जितना क्षेत्र था उसको अपने अंदर कर लिया गया। ये बाएं साइड आप जो देख रहे हैं ये ये जितना भी ये सारा वन विभाग के क्षेत्र में आता है, ये जो दिया गया है बाउंड्री ये वन विभाग के क्षेत्र में आता है। तो ये अपने धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, अपने अंदर ले जा रहे हैं। तो इधर भी जो दुकानें लगा हुआ करता था तो वो भी दुकान आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ये सारा जो अभी कुछ कुछ यहाँ पे छोड़ दिया गया है, अदरवाइज इसको भी बाउंड्री के अंदर ले लिया जाएगा। तो अभी तो देखिए यहाँ पे मैं अगर आपको दिखाऊं, यहाँ से बाउंड्री स्टार्ट हुआ है और इधर भी देखिए बहुत सारा इधर भी था आपका बना हुआ अंदर में, आप देख सकते हैं भवन वगैरह बना हुआ रहा ठहरने के लिए, तो इसको भी बाउंड्री करके अंदर ले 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 लिया गया है, देख सकते हैं ये वाइट तरह का। तो बताइए यहाँ पे दुकान लगा लगाया जाता था, अब यहाँ पे दुकान लगेगा नहीं लगेगा। और इतना जगह है दोनों साइड में, और इतना छोटा जगह में तो सरकार देगी नहीं आपको दुकान लगाने के लिए, क्योंकि चौड़ाई जो है कम हो जाएगी। अगर दुकान लगाने के लिए देगा भी तो छोटा-छोटा मतलब कम चौड़ाई में होगा, तो इस वजह से इधर आपका दुकान भी नहीं लग सकता है। सिर्फ आपको लेफ्ट साइड ही अभी बाउंड्री क्या है, राइट साइड भी बाउंड्री होगा, क्योंकि जो वन क्षेत्र में तो वो उसको कवर करेंगे ही। और यहाँ पे देख सकते हैं इधर से अंदर आप जा सकते हैं, वन घूमने चाहते हैं तो इधर एक पार्क तरह का बनाया जाएगा जो कि अंदर आप घूम सकते हैं। तो ये अब यहाँ पे किया गया है। और आपको पता है कि इस जगह यहाँ पे एक मूर्ति वगैरह लगाया जाता था, जो कि इस बार शायद देखने को आपको नहीं मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे भी इसको क्या कर दिया गया, घेर दिया गया, तो यहाँ पे भी मूर्ति आपको नहीं लगाया जाएगा। तो ये आपको नहीं देखने को मिल सकता है इस बार। और भी आगे मैं आपको दिखाता हूँ कि झारखंड में कितना परिवर्तन, पिछले बार भी दुकान लगाने के लिए प्रशासन मना किए थे, तो इस बार भी जो है चौड़ाई जो है, ये सब जो बाउंड्री देख रहे हैं ना, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये सभी सारा घेरा जाएगा। तो पिछले बार भी बोला था कि रोड चौड़ा है, रोड पे नहीं लगाने देना है, तो शायद इस बार में भी हो सकता है कि मना किया जाए प्रशासन के थ्रू से कि आप नहीं लगा सकते, आपको मना किया, जगह ही नहीं है, आप कहाँ लगाइएगा दुकान। ऐसा ही कर दिया है कि इस बार दुकान लगाने का चांसेस ही नहीं है, तो इस बार हो सकता है कि आपको दिक्कत थोड़ी सी आ सकता है। तो अभी तो नहीं बता सकते, लेकिन मैं एक अनुमान बता रहा हूँ कि जिस हिसाब से अभी यहाँ पे चल रहा है इस तैयारियाँ, उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि इस बार प्रशासन का जिस तरह का यहाँ पे आप देख रहे हैं बाउंड्री वगैरह हो रहा है, उस हिसाब से आपको पता लग जा रहा होगा कि दुकान शायद इधर नहीं देखने को मिलेगा। इन दोनों बीच के अंदर में तो आपको दुकान लगाने देगा ही नहीं, इसके आप रोड के बाहर से ही दुकान लगा सकते हैं। तो ये कुछ परिवर्तन देखने को मिलेगा, थोड़ी सी कमी आपको महसूस होगी। आज ना तो इस बार हो ना हो, लेकिन तीन चार साल के अंदर आपको ये सारी चीज़ देखने को मिल सकता है। जिनके आसपास घर होंगे उन्हीं का दुकान होगा। अगर वो दुकान लगाने के लिए दूसरे को देते भी हैं तो सारी बाहरी वाले को थोड़ा महँगा पड़ जाएगा, तो शायद बाहर के आने वाले वो शायद इसमें दुकान ना लगाएँ, तो क्योंकि उनको ज़्यादा जो है बेनिफिट से ज़्यादा उसका रेंट भी लग जाएगा, तो हर कोई नहीं चाहेगा कि मैं इसमें दुकान करूँ। तो ये सारे चीज़ परिवर्तन हो रहा है इस कांवरिया पथ में। तो देखिए क्या होता है, मैं आपको दिखाने का प्रयास किया हूँ कि किस प्रकार से अभी आ, अब इधर का स्थिति हो रही है, तो ये पूरा आप देख सकते हैं। हाँ, इधर देखिए अभी इधर खाली है, ये भी वन क्षेत्र में जितना आ रहा है वो अपना घेर के ही रख लेंगे वन वाले। अभी पूरा चल रहा है प्रिपरेशन कि जितना उसका वन के क्षेत्र के में आ रहा है वो अपना जगह जो है बाउंड्री करके अपना वो पर्यटक स्थल बनाएंगे, अपना वो पार्क वगैरह ऐसे बना देंगे, और बस जो जगह बचेगा उसमें आप प्रयोग करें, जो भी करें। मतलब है कि आपको रास्ता सिर्फ दे रहे हैं, रास्ता रास्ता से मतलब है, दुकान वगैरह के लिए आपको जगह नहीं दिया जाएगा, ऐसा कुछ लग रहा है। ठीक है, आगे भी यहाँ पे देखेंगे आपको दाहिने साइड भी बाउंड्री कर दिया गया। अगर मैं आपको दिखाने का प्रयास करूँगा अभी यहाँ पे आजमगढ़ का भी एक आगे थोड़ा सा जाएंगे, ये हमारा सरासनी का हाल आता है। थोड़ा सा आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पे भी आजमगढ़ का एक लगता है शिविर।
तो इधर देखिए ऊपर वहाँ पे देख सकते हैं दो पिलर बना लगा हुआ था, तो वहाँ पे क्या है कि उधर भी बाउंड्री कर रहा है, उधर भी पार्क वगैरह बनेगा। ये वन विभाग के क्षेत्र में जो आते हैं यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ से देखिए एक कच्ची रास्ता निकाला गया है, देख सकते हैं ये कच्ची का रास्ता, इसको पक्की कर दिया जाएगा बाएं से। तो ये भी आपको, आपको पता चल गया होगा कि किस प्रकार से इस बार तैयारी होने वाला है। अभी यहाँ पे खाली है तो इधर दुकान लग जाएगा, इस जगह आपको कुछ कुछ दुकानें देखने को मिलेगा, लेकिन यही कुछ वर्षों के बाद आपको ये विलुप्त देखने को मिलेगा और शायद ये चीज़ आपको कमी महसूस होगा। तो आज मैं इसलिए इस वीडियो को कवर करके रख दे रहा हूँ ताकि ये आपके यादें जो हमेशा के लिए रहे कि पहले कैसे हुआ करता था और अभी कैसे हुआ करता था, बहुत वर्षों के बाद देखेंगे तो ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने प्रयत्न किया हो कि आप लोगों को एक बार मैं पूरा रास्ता को दिखाऊं। अगर आप रास्ता देखना चाहते हैं इस प्रकार से जिस तरह मैंने आपको बना के दिखाया, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा जी हाँ ऐसा ही वीडियो बनाइए, तो मैं ऐसा ही बनाने का प्रयत्न करूँगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हर हर महादेव, जय शिव, जय भोले बाबा।